चलिए सही है सब। हम्म। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं हरिओम और स्वागत है आप सभी का आप सभी के ब्यूटीफुल से चैनल hariom education में। आज मैं weather climate and adaptation of animals का लेक्चर नंबर 8 लेकर आया हूं और आज हम बात करेंगे adaptation in desert animals. Desert animals में क्या-क्या मॉडिफिकेशन आते हैं, क्या-क्या adaptation आते हैं टू टॉलरेट एडवर्स कंडीशन, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। देन मैं आपको बताऊंगा स्पेशल जो डेजर्ट में एनिमल होते हैं camel, उसके बारे में बताऊंगा। फिर मैं आपको बताऊंगा एरियल और फ्लाइट adaptation इन बर्ड्स। जो, जो बर्ड्स होते हैं, जो चिड़िया होता है, जो आकाश में उड़ता है, उसमें क्या मॉडिफिकेशन आते हैं, क्या adaptation आते हैं, उसके बारे में मैं बताऊंगा। फिर मैं आपको camouflage के बारे में बताऊंगा। camouflage का मतलब होता है छलिया, छल करना, कैसे वो छल करता है उसके बारे में बताऊंगा। mimicry भी उसी टाइप का होता है, छल ही किया जाता है, पूरा स्पीसीज ही अपना कलर चेंज कर लेता है, उसको हम mimicry बोलते हैं। तो एक एक करके हम लोग पांचों टॉपिक को डील करते हैं। ये लेक्चर इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर है और ये सब आपको एनसीईआरटी में नहीं पढ़ना है, ये एक्स्ट्रा लेक्चर है। तो जो लोग ओलंपियाड की प्रिपरेशन करते हैं या पढ़ना चाहते हैं तो वो इस लेक्चर को देखेंगे, जो लोग नहीं देखना चाहते हैं वो नहीं देखेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस लेक्चर को। और आपको हेडिंग लगाना है adaptation in desert animals. Okay, अबे ये बोर्ड साफ क्यों नहीं हो रहा है? चलिए चलिए हेडिंग लगाइए adaptation in desert animals. Adaptation अब तक तो सबको पता होगा adaptation का मतलब क्या होता है, मॉडिफिकेशन। क्या मॉडिफिकेशन आते हैं डेजर्ट एनिमल्स में, क्या आते हैं? तो डेजर्ट, डेजर्ट में क्या होता है सबको पता है, ड्राई और हॉट डे टाइम होता है, ड्राई एंड हॉट होता है इन डे टाइम। दिन के समय में गर्मी होता है एंड कोल्ड इन नाइट, कोल्ड क्या होता है? रात में कोल्ड एट नाइट, ठीक है, किसी को कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर पानी का बहुत ज़्यादा कमी होता है, एक्सेसिव शॉर्टेज ऑफ वाटर होता है, एक्सेसिव शॉर्टेज ऑफ पानी, पानी का बहुत ज़्यादा कमी होता है, किल्लत होता है। यहाँ पर एनिमल्स कौन सा कौन सा रहते हैं ये भी सबको पता होगा, क्या क्या रहते हैं, इंसेक्ट रहते हैं, रेप्टाइल्स रहते हैं, मैमल्स रहते हैं, ये सब रहते हैं। इंसेक्ट, इंसेक्ट क्या होता है? कीड़ा मकोड़ा। रेप्टाइल्स क्या होता है? रेंगने वाला। मैमल्स क्या होता है? जिसके पास मैमरी ग्लैंड प्रेजेंट हो, जैसे ह्यूमन बीइंग, रैट है, बैट है, और भी चर, और भी जीव सब है, ठीक है, जो मैमल्स है, रेप्टाइल्स है, इंसेक्ट है, तो यही सब जीव यहाँ पर पाए जाते हैं। इवन, उम, डेजर्ट में कुछ बर्ड्स भी पाए जाते हैं, बर्ड्स भी पाए जाते हैं इत्यादि, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब ये जो डेजर्ट एनिमल्स होते हैं उसमें दो टाइप का adaptation होता है, मॉडिफिकेशन होता है, two types of modification. Modification दो टाइप का होता है, कितने टाइप का? दो टाइप का। सबसे पहला adaptation होता है फॉर प्रोटेक्शन, अपने आप को बचाने के लिए, for protection from the surrounding heat, from the surrounding heat, इसके जो अगल बगल में जो हीट होता है उससे बचाने के लिए, सराउंडिंग हीट, क्योंकि टेम्परेचर बहुत हाई है। उसके बाद इसको पानी को कंजर्व करना होता है, फॉर कंजर्वेशन ऑफ वाटर। क्या क्या मैं आपको बताया, दिन में क्या होता है, ड्राई और हॉट climate होता है, रात में वहां ठंड लगता है डेजर्ट में। यहाँ पर, यहाँ पर बहुत ज़्यादा पानी का कमी होता है, एक्सेसिव शॉर्टेज ऑफ वाटर, ये सब क्या है, फीचर है। यहाँ पर कौन-कौन एनिमल्स रहते हैं, इंसेक्ट रहते हैं, रेप्टाइल्स रहते हैं, मैमल्स रहते हैं, बर्ड्स रहते हैं इत्यादि। यहाँ पर दो टाइप का मॉडिफिकेशन देखने को मिलता है, two type of modification, two type of adaptation. सबसे पहला adaptation है, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी है तो अपने आप को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा अपने चारों तरफ से, from the surrounding, surrounding heat से। और यहाँ पर पानी का क्या है, कमी है, किल्लत है, शॉर्टेज है, तो उसको पानी भी कंजर्व करना होगा, अपने अंदर बचा के रखना होगा, ठीक है। यही दो टाइप का हुआ। अब हम बात करते हैं नॉक्टर्नल एनिमल क्या होते हैं। अब इस बोर्ड में क्या हो गया भाई, चलिए, नॉक्टर्नल एनिमल, नॉक्टर्नल एनिमल ऐसा एनिमल्स जो नाइट में एक्टिव होता है, the animals that are active at night, the animals that are active at night, उसी को हम बोलते हैं नॉक्टर्नल एनिमल। ऐसे एनिमल जो रात को जगता है, the animal that are active at night, the animal that are active at night, उसी को हम क्या बोलते हैं? ये साफ आज नहीं होगा, आर कॉल्ड नॉक्टर्नल एनिमल, इसी को हम नॉक्टर्नल एनिमल बोलते हैं। ऐसे एनिमल जो एक्टिव होते हैं रात में, उसको हम बोलते हैं नॉक्टर्नल एनिमल। और दिन में वो इनएक्टिव होता है, दिन में वो काम नहीं करता है, इनएक्टिव होता है, दिन में वो काम नहीं करता है। और रात में क्या होता है, वो सारा काम करता है, नाइट में एक्टिव होता है, नाइट में ये बाहर निकलता है, जैसे उल्लू होता है ना, रात में निकलता है, उसी टाइप का, ठीक है। लेकिन हम पढ़ रहे हैं डेजर्ट में रहने वाले adaptation के बारे में, तो डेजर्ट में जनरली जो स्नेक होते हैं वो रात में निकलते हैं बाहर, क्योंकि रात में तो टेम्परेचर लोअर साइड होता है, तो उस समय निकलते हैं, दिन में नहीं निकलते हैं, ठीक है। तो डे में इनएक्टिव होते हैं, रात में बाहर निकलते हैं। और दिन में वो रहता कहाँ है, तो वो रहता है, अगर डेजर्ट में रहता है देन वो रहेगा बिल के अंदर, ब्यूरिड इन द सैंड, बालू में जो बिल होगा उसमें रहेगा, ठीक है, बरो बिल में, होल में, छेद में रहेगा, ठीक है, हो गया। चलिए, यहां पर जो एनिमल्स होते हैं उसका पैर बड़ा होता है, क्या होता है, लॉन्ग लेग्स, जैसे camel, camel का पैर कैसा होता है, बड़ा होता है। टेल भी इसके पास होता है, टेल, पूंछ भी होता है। ऐसा नहीं कि इंसेक्ट के पास पूंछ होगा, सांप के पास पूंछ होगा, सांप के पास तो पूंछ होता ही है, बट इंसेक्ट के पास पूंछ नहीं होता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं समझना है, मतलब जो जहां पर फिट करे वही समझिएगा, ऐसा नहीं कि कुछ से कुछ लगा दिए उल्टा सीधा, ठीक है। तो इसमें क्या क्या adaptation होगा, इसका पैर बड़ा होगा, इसका, इसके पास पूंछ होगा, और इसका जो कान होगा बहुत बड़ा होगा, and very large ears, and वेरी लार्ज कान, इसका जो कान होगा बहुत बड़ा होगा। कुछ एनिमल्स में ही, सब में नहीं, सम एनिमल्स में ही, सम एनिमल्स में ही, कुछ ही एनिमल्स में। The ear have blood vessels. और जो क्या क्या मैं आपको बताया, लॉन्ग लेग होगा, टेल होगा, वेरी लार्ज ईयर होगा, उसका कान बहुत बड़ा होगा। और जो कान होता है उस कान पे ब्लड वेसल्स होता है, मतलब ब्लड का थैली होता है, थैली नहीं कह सकते, ब्लड का बर्तन होता है। ब्लड वेसल्स मतलब ऐसा चीज, ऐसा पाइप जिसके थ्रू ब्लड सब फ्लो करता है। तो वो कान के पास बहुत ज्यादा प्रेजेंट होता है, बहुत ज्यादा अमाउंट में। कान का जो ये सरफेस होता है इस पर बहुत ज्यादा ब्लड वेसल्स होता है, ब्लड का पाइप सब होता है, वही होता है ब्लड वेसल्स, बहुत ज्यादा अमाउंट में होता है। इससे क्या होता है, जो बाहर से हवा आता है वो कान पर पड़ता है और हवा और वो जो ब्लड होता है वो ठंडा हो जाता है, और वो, वो जो एनिमल्स होता है उसको ठंडक मिलता है, उसके पूरे बॉडी में ठंडा ब्लड सर्कुलेट होता है थ्रू ईयर्स। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। The ear have blood vessels, the ears have blood vessels. Ear के पास, कान के पास ब्लड वेसल्स होता है, नियर दी सरफेस, सरफेस के नजदीक, नियर दी सरफेस। उसके बाद क्या होगा, जो जो हवा कान से पास करेगा, जितना हवा सब क्या होगा, ब्लड को ठंडा कर देगा। मेरा एक्चुअली स्टैंड टूट गया है जिसके कारण प्रॉब्लम हो रहा है, क्लिप लगाकर इसको होल्ड करना पड़ रहा है ताकि वो गिर ना जाए। ठीक है, थोड़ा प्रॉब्लम आ गया, इस कारण से लेक्चर एक दो दिन मिस हो गया है। ठीक है, द ईयर है ब्लड वेसल्स, कान के पास ब्लड वेसल्स होता है, नियर द सरफेस, कान का जो सरफेस होता है उसके ऊपर ब्लड वेसल्स होता है। कोई बात नहीं है, क्लियर है। The air blowing across the ear cools the blood. क्या मैं बोला, the air blowing across the ear cools the blood. The air blowing across the ears cools the blood. वो क्या करता है, ब्लड को ठंडा कर देता है, ऐसा खून जो उसके कान के बगल से पास होता है। कोई दिक्कत नहीं। क्या क्या मैं बताया, द ईयर है blood vessel near the surface, surface के नियर में ब्लड वेसल्स होता है। The air blowing across the ear cools the blood, वो क्या करता है, खून को ठंडा कर देता है। Which in turn cools the body, जिससे क्या होता है, बॉडी पूरा कूल हो जाता है।
which in turns cools the body. उससे क्या होता है, बॉडी को ठंडक मिलता है। जैसे एक होता है फिनेक फॉक्स, उसका कान बहुत बड़ा होता है, लार्ज ईयर्स होता है, कान उसका बड़ा होता है, लार्ज ईयर्स। ठीक है, इसको नोट कर लीजिए। छिच्छी स्पेलिंग गड़बड़ हो गया। चलिए F E double N E C, ठीक है, इसको नोट डाउन कीजिए। ठीक है, सब स्मूथ चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, हम्म। सब सही है। ठीक है, तो इसको नोट किए। बहुत सारा प्रॉब्लम आता था बट अभी कुछ दिन से स्मूथ चल रहा है। हर बार जब स्मूथ चलता है तो नया नया प्रॉब्लम आता है, यही इसी में तो मज़ा है। रुक जाइए, थोड़ा भिंगा कर इसको साफ करना पड़ेगा। चलिए, अरे यार, हम्म, बड़ी गंदा हो गया बोर्ड। चलिए अब पढ़ना है आपको adaptation in camel. Camel के अंदर क्या-क्या adaptation आता है, camel के अंदर क्या-क्या adaptation आता है। तो आपको पता होगा camel को हम क्या बोलते हैं, रेगिस्तान का जहाज। उस पे सब लोग बैठकर ट्रेवल करता है। क्या बोलते हैं, शिप ऑफ द डेजर्ट। रेगिस्तान का ये जहाज है, इसमें बैठ के खूब घूमिए। ठीक है, अब camel के अंदर क्या-क्या मॉडिफिकेशन आता है जिसके कारण सब लोग इससे ट्रेवल करता है, शिप ऑफ द डेजर्ट कहलाता है। तो camel का जो फीट होता है, पैर होता है, वो वेब्ड होता है। वेब्ड इन द सेंस समझ रहे हो, मतलब बहुत दूर में फैला होता है, पूरा एकदम जाला टाइप का होता है, एकदम पूरा आपस में लिंक होता है, ठीक है, जुड़ा हुआ होता है, जिससे वो जमीन के अंदर धंसता नहीं है। उसका जो पैड होता है बहुत बड़ा होता है, पैड का लार्ज पैड, और वेब्ड होता है, ठीक है। इससे क्या होता है, help to walk on the hot and slippery sand, जिससे क्या होगा, help to walk on the hot and slippery sand, जिससे जो गर्म बालू होगा और स्लिपरी बालू होगा इसके ऊपर वो आसानी से चल लेता है। इसके बाद इसके ऊपर, इसके बॉडी के ऊपर, पीठ के ऊपर हम्प होता है, हम्प, हम्प निकला हुआ होता है, एक ऐसा उठा हुआ ऐसा, जिसको कुब्बर बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। हम्प उठा हुआ होता है, जैसे ऊँट का देह है तो ऐसा उठा हुआ रहेगा, ठीक है, जिसको हम्प हम बोलते हैं, ठीक है। हम्प जो होता है, वो जो हम्प होता है वो फैट को स्टोर करके रखता है। क्या करता है, स्टोर करके रखता है, स्टोर्स फैट। फैट जो होता है वो फूड मटेरियल्स होता है। फैट क्या होता है, फूड मटेरियल्स, जिससे वो लंबे समय तक सरवाइव कर लेता है बिना खाए। So can survive without food for long, so survive without food for long, without food for long, लंबे समय तक वो बिना खाए पिए सरवाइव कर लेता है। ये drinks large quantity of water, ये बड़ा ज्यादा अमाउंट में पानी पीता है। कितना पीता है, drinks large quantity of water, लगभग 40 लीटर तक पी जाता है। कितना, अप टू 40 लीटर, 40 लीटर तक पी लेता है, ठीक है, एट वन टाइम, एक ही बार में। ये मार्कर, चलिए ठीक है, एट वन टाइम, एक बार में वो 40 लीटर तक पानी पी लेता है और इसको स्टोर भी कर लेता है। And stores, also stores in the water cells. इसके जो बॉडी होता है इसमें वाटर सेल्स पाए जाते हैं, पानी को स्टोर करने वाला सेल, ठीक है, उसी को हम बोलते हैं वाटर सेल, और उसमें स्टोर कर लेता है। And store in it, store in it. क्या क्या बता दिया? Drinks large quantity of water at one time and store it in, store it in the water cells, stores it in the water cells. जो वाटर सेल्स होता है स्टोर करने वाला, उसमें स्टोर कर लेता है। वाटर सेल्स होता कहाँ है? स्टोमक वॉल में होता है, ऑफ स्टमक वॉल। जो स्टमक का वॉल होता है उसमें ये स्टोर कर लेता है। वाटर सेल्स पाया जाता है। जो स्टमक होता है उसमें जो पेट होता है इसका, इसमें स्पेशल टाइप का सेल पाया जाता है। स्पेशल टाइप का सेल मतलब छोटा-छोटा चीज जिससे ह्यूमन बीइंग बनता है या कैमल बनता है, उसमें वाटर सेल्स पाया जाता है। उसमें क्या करता है, इसको जमा कर लेता है और ताकि इसको आगे काम दे, ताकि आगे इसको काम दे। ठीक है। Drinks large quantity of water up to 40 litre at one time and stores in it the in it stores in it stores in it in the water cells of stomach wall. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। Stores in it in the water cells of stomach wall. ये थोड़ा सेंटेंस गड़बड़ है, इसको सही कर लीजिएगा। इसके बॉडी से स्वेट्स क्या होता है, बहुत कम निकलता है। स्वेट्स वेरी लिटिल, बहुत कम पानी निकलता है, बहुत कम पानी, जिससे क्या होता है, पानी बचता है। जिससे क्या होता है, पानी बचता है, कॉन्जर्व वाटर, जिससे क्या होता है, पानी बचता है। और ये अपने बॉडी से बहुत कम वाटर को सिक्रीट करता है, वेरी लिटिल वाटर सिक्रीट। ये अपने बॉडी से बहुत कम वाटर को सिक्रीट करता है, बहुत कम ये यूरिन करता है, बहुत कम ये यूरिन पास करता है, जिससे क्या होता है, इसको पानी का कमी नहीं होता है। ठीक है, इसको नोट कर लीजिए। चलिए अब सही हो गया। क्या बताया, drinks large quantity of water at one time, एक बार में बहुत ज्यादा अमाउंट में पानी पीता है, up to 40 litres, and stores it in the water cells of stomach wall. जो स्टमक वॉल का जो वाटर सेल्स होता है उसमें ये स्टोर करके रख लेता है। ठीक है, स्वीट्स वेरी लिटिल, पसीना अपने बॉडी से बहुत कम निकालता है, पानी को स्टोर करके रखता है, कंजर्व वाटर, और वेरी लिटिल वाटर सिक्रेट, और बहुत कम पानी अपने बॉडी से निकालता है in the form of urine. ठीक है, चलिए और भी कुछ प्रॉपर्टीज का देखिए।
बोर्ड भी लगता है गया। बोर्ड में एक बहुत ही अच्छा सा फेनोमेनन होता है जिसके कारण बोर्ड खराब हो जाता है। कुछ समय बाद इसमें जो लिखा जाता है वो इसमें क्या होता है, मिटता ही नहीं, साफ ही नहीं होता, रब ही नहीं होता है। एक बहुत ही अच्छा सा फेनोमेनन होता है जो आप क्लास ट्वेल्थ में पढ़ोगे, बहुत मजा आएगा। ठीक है, चलिए अब इसका जो नाक होता है camel का, उसके ऊपर फ्लैप लगा होता है, नॉस्ट्रिल्स हैव फ्लैप। जो नाक होता है इसके ऊपर एक कवर लगा होता है ढकने के लिए, नॉस्ट्रिल्स हैव फ्लैप। ये क्या करता है, नॉस्ट्रिल को बंद कर देता है। ये क्या करता है, क्लोजेज दी नॉस्ट्रिल, ये नाक को बंद कर देता है। ठीक है, during a dust storm, during a dust storm. मान लीजिए हवा चलने लगा और, और क्या हुआ, उड़ने लगा डस्ट, तब क्या करेगा, इसके नाक के ऊपर एक फ्लैप प्रेजेंट होता है जो इसको ढक देता है और इसके नाक में गंदा नहीं घुसता है। नॉस्ट्रिल्स हैव फ्लैप, वो क्या करता है, closes the nostril during a dust storm. इसके हेड के साइड में बड़ा बड़ा दो आंख होता है, large eyes on the side of head, large eyes on the side of head. उसका जो सर होता है उसके बाजू में, उसके किनारे पर दो बड़ा बड़ा आंख होता है, large eyes on the side of head, उसके हेड के साइड में दो बड़ा बड़ा आंख होता है। ठीक है, आई का प्रोटेक्शन कौन करता है, आई को प्रोटेक्ट कौन करता है बताइए, क्या करेगा, उसका जो आईब्रो होता है वो सब बड़ा बड़ा होता है, आईलैश उसका बड़ा बड़ा होता है, लंबा होता है, क्या होता है, लॉन्ग होता है। और आईलैश कैसा होता है, बड़ा होता है और कर्ली भी होता है, कर्ली आईलैशेस, आईब्रो नहीं आईलैशेस ही बोलिए। आईलैशेस मतलब जो पपनी देख रहे हो ब्लैक ब्लैक, ये ब्लैक वाला, वो क्या होगा उसका, लंबा होगा और कर्ली होगा, मतलब घुमा हुआ होगा।
इससे क्या होगा, कीप दी सैंड आउट। अगर मान लीजिए बालू इसके अंदर घुस गया तो इसको आसानी से बाहर निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए आंख में कभी-कभी कुछ पड़ जाता है, धूल मिट्टी, तो हम लोग आंख को जब ऐसे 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 दस बार करते हैं, अपने आप वो निकल जाता है बाहर। कीड़ा पड़ जाता है तब वो परेशान करता है, बट धूल मिट्टी से वो प्रोटेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो वही मैं आपको बताया। Large eyes on the side of head, sir के दोनों साइड क्या होता है, बड़ा बड़ा आंख होता है। आई क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। आई क्या प्रोटेक्ट करता है, क्या चीज प्रोटेक्ट करता है आई को, लॉन्ग होता है, लॉन्ग कर्ली आईलैश प्रोटेक्ट करता है, आईलैशेस प्रोटेक्ट करता है। वो अगर सैंड पर, सैंड को अंदर घुसने से बचाता है, और घुस जाए तो उसको बाहर भी निकालने में मदद करता है, ठीक है। और ये अपने बॉडी टेम्परेचर को एडजस्ट भी करता है, adjust their body temperature, adjust its body temperature, और वो अपने बॉडी टेम्परेचर को एडजस्ट कर लेता है अकॉर्डिंग टू सराउंडिंग, ठीक है, according to the surrounding, according to the surrounding air, surrounding air के साथ वो अपने आप को ढाल लेता है, ठीक है। बस इतना ही पढ़ना था आपको। अब हम बात करते हैं एरियल या flight adaptation in birds. Note कर रहे हो अच्छे से, नोट करते रहिएगा। मेरा पूरा एनर्जी आज डाउन हो चुका है। एक मैं बहुत बड़ा सा लेक्चर अभी शूट किया, बोर्ड भी खराब हो चुका है, प्रॉब्लम तो नहीं हो रहा है गंदा बोर्ड से? प्रॉब्लम तो होगा, थोड़ा बहुत होगा। तो अब हम बात करते हैं एरियल या flight adaptation in birds. Aerial या फ्लाइट adaptation in birds. चिड़िया जो होता है उसमें क्या-क्या मॉडिफिकेशन आते हैं, तो चिड़िया का जो बॉडी का शेप होता है वो स्पिंडल इन शेप होता है। स्पिंडल शेप मतलब समझते हो, ऐसा चिड़िया का बॉडी का शेप ऐसा होता है, ठीक है, चिड़िया, ठीक है। मान लीजिए ये मुंह है, इसका बॉडी है, इसका टेल है, तो चिड़िया का बॉडी का शेप ऐसा होता है, जिससे क्या होता है वो आसानी से आगे की ओर मूव कर जाता है। Minimum resistance to the wind, जिससे क्या बेनिफिट मिलता है, मिनिमम resistance to the wind, जिससे क्या होता है, ये हवा को काटते हुए चला जाता है। Minimum resistance to the wind, हवा को ये फाड़ते हुए चला जाएगा, ठीक है। जैसे आप अगर बहुत तेजी से अगर ऐसे बैठ कर जाओगे बाइक पर, आपको अजीब टाइप का इरिटेशन टाइप का फीलिंग आएगा। कभी बैठे हो बहुत स्पीड में, क्या आएगा, लगेगा कि पीछे की ओर फेंकाए जा रहे हैं। कभी कोई भी बड़ा सा चीज लेकर बैठिएगा, जैसे ये बोर्ड है इस टाइप का, अगर कुछ भी बड़ा सा चीज लेकर बैठिएगा बाइक पर तो आपको लगेगा कि पीछे की ओर फेंक दिया। क्यों? क्योंकि एयर का प्रेशर होता है, तो उसका जो रेसिस्टेंस होता है बहुत कम होता है। अगर बोर्ड लाना है तो आपको इसको सीधा करके लाना होगा, ऐसे करके, और इसको अगर ऐसे ही पकड़ के बीच में रख के बैठ जाइएगा देन आपको पीछे मुँह ये गिरा देगा हवा। तो अगर आपको ऐसा बोर्ड कैरी करना है देन इसको सीधा करके, इसको खोल कर ऐसे करके लाना होगा, मतलब इतना पतला वाला साइड ऐसे करके पकड़ के लाना होगा। अब बीच में रख लीजिएगा ऐसे करके, देन उड़ जाइएगा पीछे की ओर। ये सब किए हो या नहीं? ठीक है। अब इसका फेदर में क्या adaptation होता है? फेदर मतलब पंख में क्या adaptation होता है? इसका जो पंख होता है वो प्रिवेंट करता है लॉस से, लॉस ऑफ हीट, उसके बॉडी से कम से कम हीट निकले, and maintain, and maintain constant body temperature, और उसका बॉडी का टेम्परेचर कांस्टेंट रहे, उसको वो मेंटेन करके रखेगा। क्या चीज? पंख। पंख क्या करता है, उसके बॉडी का जो अंदर का हीट होता है उसको बाहर नहीं निकलने देता है। Prevent loss of heat and maintain constant body temperature, और उसका बॉडी टेम्परेचर कांस्टेंट होता है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं इतना में। अब हम विंग्स के मॉडिफिकेशन के बारे में बढ़ते हैं। विंग्स मतलब डैना, डैना पकड़ के तेरा कोई उखाड़ा है या नहीं? तो डैना क्या होता है, वो जो हाथ हम लोग का होता है उसी को डैना बोलते हैं, उसका हाथ ही मॉडिफाई होता है पंख में। ठीक है, तो जो इसका विंग्स होता है, विंग्स मतलब फोर लिम्स, मतलब आगे वाला जो इसका पंख होता है इसको हम फोर लिम्ब बोलते हैं। ये मॉडिफाई हो जाता है, मॉडिफाइड इनटू विंग्स, डैना में मॉडिफाई हो जाता है उसका हाथ और उड़ने लगता है, विंग्स में मॉडिफाई हो जाता है। ये क्या चीज में मदद करता है विंग्स?
हेल्प ड्यूरिंग उड़ने में, फ्लाइट के दौरान ये मदद करता है, उड़ने के दौरान, ठीक है। इसको नोट कर लीजिए। अब हम इसके बीक के मॉडिफिकेशन के बारे में बात करते हैं, चोंच के मॉडिफिकेशन के बारे में। बे यार क्या हो गया, प्रॉब्लम तो नहीं हो रहा, ये बोर्ड गंदा रह जा रहा है बार बार। चलिए दूसरा कलर से लिखता हूँ। बीक में क्या मॉडिफिकेशन आते हैं, चोच में क्या मॉडिफिकेशन आते हैं बीक में। क्या नंबर है, तीसरा है या चौथा, कोई भी नंबर है लिख लीजिए जो भी है। बीक में क्या मॉडिफिकेशन आते हैं, चोंच में। चोंच का काम क्या होता है, खाना ठूसना। और क्या काम होता है, घोंसला बनाना, नेस्ट बिल्डिंग, ठीक है। फिर फिफ्थ प्रॉपर्टी आता है उसका गर्दन, गर्दन, हेड, माथा, खोपड़िया जिसको सर बोलते हैं वो वाला। तो इसका जो नेक होता है वो मोबाइल होता है, मोबाइल नेक। मोबाइल मतलब वो वाला मोबाइल नहीं जैसे तुम वीडियो देख रहे हो वो वाला मोबाइल नहीं। मोबाइल मतलब होता है मूवेबल। मोबाइल मतलब लिखना है तो लिख लीजिए, मोबाइल मतलब मूवेबल मतलब मूव करने के योग्य, ठीक है, मूवेबल नेक, ठीक है। और क्या चीज़ में मदद करता है, फीडिंग में भी मदद करता है, नेस्ट बिल्डिंग में भी मदद करता है, घोंसला बनाने में। क्या चीज़, इसका गर्दन, गर्दन से इसे से घूम घूम कर घोंसला बनाएगा। अपने आप को बचाने में भी मदद करता है, डिफेंस में मदद करता है, अपने आप को बचाने में। देखता रहेगा गर्दन घुमा घुमा के कहीं कोई आ ना जाए, हमको मार ना दे, ठीक है, अपने आप को बचाएगा, डिफेंस करेगा, प्रोटेक्शन देगा। इसके पास स्पेशल टाइप का एक मसल्स होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसको हम बोलते हैं फ्लाइट मसल्स। फ्लाइट मसल्स, ये जो फ्लाइट मसल्स होता है ये ब्रेस्ट वाले रीजन में डेवलप हो जाता है। क्या होता है, on the breast develop, on the breast region develop, on the breast develop, ठीक है, उस रीजन पर क्या होता है, डेवलप हो जाता है फ्लाइट मसल्स, जो कि मदद करता है क्या चीज में, फ्लाइट मसल्स है तो उड़ने में ही मदद करेगा। क्या चीज में मदद करता है, हेल्प्स इन फ्लाइट, उड़ने में। ठीक है, इसको नोट कर लीजिए। दिख रहा है क्लियर? एक बार मैं चेक कर लूँ पूरा स्मूथ चल रहा है या नहीं। ओके, आई थिंक चल ही रहा है स्मूथ। चलिए, फ्लाइट मसल्स हो गया, हो गया, इतना नोट कर लिए। चलिए अब उसका जो हिंड लिम्ब होता है, फॉरलिम्ब मतलब ए यार जितना भी नंबरिंग है उसके आगे कर लीजिए, पाँच छः हुआ होगा, सात में डाल दिया, सात छः हुआ है, एक दो तीन चार पाँच छः, सिक्स या सेवन, सेवन होगा शायद, हाँ सेवन है। जो इसका हिंग हिंडलिम्ब होता है, जो इसका पैर होता है, वो पैर का काम क्या होता है? डाली पर बैठना, पर्चिंग करना, पर्चिंग में मदद करता है, पर्च करने में, बैठने में। फिर आता है आई थिंक एट नंबर प्रॉपर्टी, वो है इंडोस्केलेटन। इसके बॉडी में कैसा स्केलेटन होता है, इसके बॉडी के अंदर हड्डी, तो जो इसका बोन्स होता है वो न्यूमैटिक होता है। न्यूमैटिक, न्यूमैटिक का मतलब होता है बोन के जगह हवा फील होता है, filled with air, filled with air, bone के जगह पर, बोन के जगह पर हवा फील होता है, instead of bone marrow, instead of bone marrow. Bone marrow के जगह पर इसमें क्या होता है, हवा फील होता है, जिससे इसको बेनिफिट क्या मिलता है, वो आसानी से उड़ लेता है, जो कि उसको फ्लाइट करने में मदद करता है, और इसका बॉडी वेट कम हो जाता है, बॉडी वेट हल्का हो जाता है और ये आसानी से उड़ता है। ठीक है, इसको नोट कीजिए, वीडियो पॉज करके नोट कर रहे हैं अच्छे से। चलिए कर लिए नोट इतना, मैं आगे बढ़ता हूँ। अब सब चीज़ शायद स्मूथ चल ही रहा होगा, मैं बार-बार चेक भी कर लेता हूँ ताकि कुछ प्रॉब्लम ना हो। आई थिंक साउंड भी सही ही होगा। एक्चुअली ये वीडियो शूट पहले ही हो गया था, बट साउंड भी कट गया था एक वीडियो में। बड़ा परेशानी होता है भाई, कुछ समझ नहीं आता है।
चलिए नाइन्थ नंबर प्रॉपर्टी होगा एयर सैक्स। इसके बॉडी में एयर का सैक्स होता है, थैला होता है, जो कि लंग्स से अटैच होता है, अटैच टू लंग्स, जो कि लंग्स से अटैच होता है, जो कि हवा को रिजर्व करके रखता है, रिजर्व करके रखता है, रिजर्वियर्स ऑफ हवा, हवा को रिजर्व करके रखता है, रिजर्वियर्स ऑफ एयर, हवा को रिजर्व करके रखता है, जो कि एक कूलिंग डिवाइस के तौर पर यूज करता है, यूज होता है। ये क्या करता है, उसके बॉडी के बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करके रखता है, मेंटेन करके रखता है। क्या चीज में मदद करता है, रेगुलेशन ऑफ बॉडी टेम्परेचर, उसके बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने में मदद करता है। फिर आता है टेंथ नंबर प्रॉपर्टी, इसका जो खून होता है गर्म होता है, वार्म ब्लडेडनेस। खून क्या होता है, गर्म होता है। समझ में आ रहा है? वार्म ब्लडेड का मतलब ये नहीं होता है कि इसका खून गर्म होता है, इसका मतलब ये होता है कि इसका बॉडी टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, ठीक है। वार्म ब्लडेड मतलब ये नहीं समझ लीजिएगा कि इसका खून गर्म होता है, समझे। इसका मतलब ये होता है कि उसका बॉडी टेम्परेचर फिक्स होता है, able to maintain a constant temperature. इसका मतलब क्या होता है, able to maintain a constant temperature. भूल कर भी ऐसा गलती नहीं कीजिएगा, ठीक है। कहीं पर कोल्ड ब्लडेड है, इसका मतलब क्या होगा, क्या होगा, इसका उल्टा होगा। और वार्म ब्लडेड मतलब able to maintain a constant temperature, और वो कोल्ड ब्लडेड वाले नहीं कर पाते हैं। Able to maintain a constant temperature, जो कि नेसेसरी होता है उड़ने के लिए, नेसेसरी टू फ्लाइट, उड़ने के लिए, नेसेसरी फॉर फ्लाइट, ठीक है, उड़ने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है, नेसेसरी फॉर फ्लाइट, ठीक है। अब आता है सर्कुलेटरी सिस्टम। सर्कुलेटरी सिस्टम मतलब इसके बॉडी में खून कैसे दौड़ेगा, सर्कुलेशन कैसे होगा, क्या चीज़ का, ब्लड का। तो इसके पास सर्कुलेटरी सिस्टम पूरा अच्छे से प्रेजेंट होता है, लोअर एनिमल्स में नहीं होता, बट इसके पास सर्कुलेट करने के लिए ब्लड प्रॉपर सिस्टम होता है। तो उसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं well developed circulatory system, well developed, अच्छे से डेव-, अच्छे से डेवलप्ड है, इफिशियंट सर्कुलेटरी सिस्टम, जिसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं।
Efficient circulatory system, circulatory system efficient होता है, ठीक है। चलिए कर लिए इतना नोट, नोट कीजिए अच्छे से। इसके पास यूरिनरी ब्लैडर नहीं होता है, मतलब पेशाब स्टोर करने का थैली नहीं होता, एब्सेंस होता है। किसके पास? बर्ड के पास, जो एरियल बर्ड्स होते हैं, उड़ने वाले बर्ड्स होते हैं उसके पास। अबे यार इस बोर्ड को क्या हो गया भाई, इसको रगड़ रगड़ के साफ करना पड़ेगा क्या? सब धोखा ही दे रहा है भाई। क्यों जी, क्यों ऐसा, क्यों नाइंसाफी करते हो? चलिए कहाँ तक बता दिया था? सर्कुलेटरी सिस्टम तक। कौन सा प्रॉपर्टी है? कितना हो गया? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस। चलिए टेंथ नंबर प्रॉपर्टी है, टेंथ नहीं सॉरी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह या बारह होगा। चलिए I think thirty number property, absence of urinary bladder, absence of urinary bladder. अगर नंबरिंग गलत होगा देन आप सही कर लीजिएगा। इसके पास यूरिनरी ब्लैडर नहीं होता, पेशाब स्टोर करने का थैला नहीं होता, यूरिन स्टोर करने का। Excreta is passed out at one, एक ही बार में सब चीज बाहर निकलता है। Excreta is passed out at one, एक ही बार में पूरा एक्सक्रीटा इसका बाहर निकलता है। रेड्यूसिंग, जिससे क्या होता है, इसका वेट कम रहे, जिससे क्या adaptation मिलता है, रेड्यूसिंग द वेट। इससे क्या होगा, उसका जो वेट होगा कम जाता है। वेट को शॉर्ट में वैसे लिखते हैं, reducing the weight of the body, उसका बॉडी का वेट कम जाता है, reducing the weight of the body. Except एक बर्ड के, एक एक्सेप्शन है इसमें। एक्सेप्शन मतलब जितने भी, जितने भी उड़ने वाले बर्ड्स हैं सब क्या करता है, एक ही बार में दोनों काम करता है, स्टूल पास भी करता है और यूरिन पास भी करता है। बट एक बर्ड होता है जिसका नाम होता है रिया, वो इसका एक्सेप्शन है। रिया एक फ्लाइटलेस बर्ड होता है, उड़ता नहीं है, फ्लाइटलेस बर्ड, वो इसका क्या है, एक्सेप्शन है, अपवाद है, ठीक है, हो गया।
अब आता है ब्रेन एंड आईज, दिमाग और आंख। क्या चीज के पास? बर्ड के पास कितना होता है? तो ब्रेन ये सब होता है इसका अच्छे से डेवलप्ड, वेल डेवलप्ड। ब्रेन इसका अच्छे से डेवलप्ड होता है। ब्रेन में बहुत सारा पार्ट होता है, जिसका एक पार्ट होता है सेरिबेलम। क्या होता है इसको याद कर लीजिएगा, समझने में नहीं ज्यादा पड़िएगा। क्या होता है सेरिबेलम आपको नहीं पता है, बट याद कर लीजिए। ब्रेन में एक पार्ट होता है जिसको हम बोलते हैं सेरिबेलम। ये क्या करता है, इसके बॉडी को इक्विलिब्रियम मेंटेन करता है। इक्विलिब्रियम मतलब इसके बॉडी को मेंटेन करके रखता है, ठीक है। उसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं इक्विलिब्रियम मेंटेन। इसके बॉडी को इक्विलिब्रियम मेंटेन करके रखता है, मतलब इसके बॉडी को इधर उधर होने नहीं देता है, मतलब इसको आसानी में उड़ने में मदद होता है। उड़ने में ऐसा ना हो कि उड़ रहा है कहीं गिर गया, नहीं गिरेगा, क्योंकि इक्विलिब्रियम मेंटेन करता है सेरिबेलम। इसको आप याद कर लीजिए। कोई पूछेगा इक्विलिब्रियम मेंटेन क्या चीज से होता है, तो इसका आंसर होगा सेरिबेलम से, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके पास सिंगल ओवरी होता है। कितना होता है? Single ovary. ओवरी क्या होता है पता है किसी को? ओवरी होता है जो फीमेल गैमीट को स्टोर करके रखता है। फीमेल गैमीट मतलब वो अपने प्रोजेनी को आगे बढ़वाने में मदद करता है। प्रोजेनी मतलब अपने बच्चा को पैदा करने में मदद करता है। ये सब आप पढ़ोगे रिप्रोडक्शन चैप्टर में क्लास एट में, ठीक है, अभी घबराना नहीं है। तो इसके पास कितना ओवरी होता है? सिंगल ओवरी, जो कि फंक्शनल होता है। एक ही ओवरी इसका फंक्शनल होता है, ये आपको याद रखना है। सिंगल ओवरी फंक्शनल होता है, एक ही ओवरी, ठीक है, जो कि लेफ्ट साइड में होता है, लेफ्ट साइड में होता है in the female body, female body के लेफ्ट साइड में होता है। कितना ovary? Single ovary, left side in the female body, जिससे क्या होता है, इसका बॉडी वेट बहुत ज्यादा कम हो जाता है, रिडक्शन इन बॉडी वेट, इसका बॉडी का वेट बहुत ज्यादा कम जाता है, रिडक्शन इन बॉडी वेट, ठीक है, रिडक्शन ऑफ वेट हो गया। अब हम लोग एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसको हम बोलते हैं कमाउफ्लेज। छल करेगा अब कैसे ये जानवर, देखिए। चलिए थोड़ा अच्छे से साफ करता हूं।
अब छलिया वाला काम कैसे जानवर सब करता है, इसका एग्जाम्पल आपको नहीं याद रखना है camouflage का, mimicry का, बट आपको ये पता होना चाहिए कि camouflage और mimicry क्या होता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये टर्म, बहुत जगहों पर यूज होगा। आई थिंक क्लास एट में भी बहुत ज़्यादा यूज होगा, ठीक है, तो अभी से जान कर रखिए, ठीक है। आता है camouflage. Camouflage, camouflage क्यों होता है, छल क्यों करता है? अपने आप को प्रोटेक्ट कराने के लिए, प्रोटेक्शन के लिए। ब्लेंड विथ सराउंडिंग, वो अपने सराउंडिंग के साथ में ब्लेंड हो जाता है, मिक्स हो जाता है, ब्लेंड विथ सराउंडिंग, अडेप्ट हो जाता है, ठीक है, ब्लेंड विथ सराउंडिंग या बैकग्राउंड। वो अपने बॉडी को कलर को भी चेंज कर लेता है, बैकग्राउंड, ठीक है। ब्लेंड का ट्रू मतलब जो होता है देख लीजिएगा गूगल पे क्या होता है। जैसे एग्जाम्पल, इसका एग्जाम्पल मैं तीन चार आपको बता देता हूं। जैसे एक होता है, कभी देखे हो, पेड़ के पत्ता के समान ग्रास हॉपर, फतिंगा पेड़ के पत्ता के समान होता है, लीफ लाइक ग्रास हॉपर। कैसा होता है? लीफ लाइक ग्रास हॉपर, ठीक है, पेड़ के पत्ता के समान ग्रास हॉपर। और भी बहुत सारे होते हैं, जैसे स्टिक के समान इंसेक्ट होता है, जिसको हम बोलते हैं स्टिक इंसेक्ट। आपको पता ही नहीं लगेगा, वो अपने बैकग्राउंड के हिसाब से, अपने सराउंडिंग के हिसाब से अपने बॉडी कलर को ब्लेंड कर देता है, चेंज कर देता है, ठीक है, आपको पता ही नहीं लगेगा, मिक्स हो जाएगा सबके साथ में, ठीक है। स्टिक इंसेक्ट होता है इसका एग्जाम्पल। और भी एग्जाम्पल होता है जैसे लीफ इंसेक्ट। लीफ इंसेक्ट ऐसा इंसेक्ट जो कि पेड़ के पत्ता के समान होता है, पेड़ के पत्ता के समान, पेड़ का पत्ता गिरा हुआ वहां पर ये कीड़ा है, आपको पता नहीं लगेगा, ठीक है, ये अपना, अपने आप को बचा लेता है, इसको कोई खा नहीं पाता है। एक और होता है जैसे डेड लीफ इंसेक्ट, पेड़ का पत्ता जो सूख जाता है वैसा इंसेक्ट दिखता है, तो इसको कोई खा नहीं ना पाएगा, खा नहीं पाएगा। और इसका साइंटिफिक नेम भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। साइंटिफिक नेम, साइंटिफिक नेम थोड़ा टफ है, रुक जाइए मैं बुक से देखकर आपको लिखाता हूं। पहला है अरेंसिया रेक्टिफोला, अरेंसिया रेक्टिफोला, अरेंसिया रेक्टिफोलिया, रेक्टिफोलिया, अरेंसिया रेक्टिफोलिया नाम है, ठीक है, अरेंसिया रेक्टिफोलिया इसका साइंटिफिक नेम है। साइंटिफिक नेम क्या होता है? ऐसा नेम जो पूरा दुनिया में जाना जाता है, उसी को बोलते हैं साइंटिफिक नेम, अरेंसिया रेक्टिफोलिया, ठीक है। फिर आता है इसका कैरासियस मोरासस, कैरासियस मोरासस। एक मिनट मैं इसका भी स्पेलिंग एक बार चेक कर लूं, क्या है, C A R A U S I U S, Carassius morasus, M O R A S U S, ठीक है, A R A N T I A rectifolia, हाँ सही है। चलिए फिर आता है फाइलियम फ्रॉन्डोसम, इसको हम पढ़ते हैं फाइलियम फ्रॉन्डोसम, फ्रॉन्डोसम इसका साइंटिफिक नेम है। ये नेम आपको अगर याद करने का मन है तो कर लीजिए, ये हमको भी याद नहीं है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है बट है। जैसे इसका है फाइलोक्रैनिया पैराडॉक्सा, यह कैसा नाम है? साइंटिफिक नाम है, फाइलोक्रैनिया पैराडॉक्सा। चलिए अब हम सबसे पहले समझते हैं साइंटिफिक नेम क्या होता है, बड़ा इंपॉर्टेंट है scientific name. Scientific name, scientific name जैसे मान लीजिए आलू, जो पोटैटो होता है वो जैसे मेरे इलाके में बोला जाता है आलू, बहुत जगह पर उसको बोला जाता है बटाटा। क्या बोला जाता है? बटाटा। जो बैंगन होता है, बैगन, ब्रिंजल, उसको बहुत सारे जगहों पर एग प्लांट बोला जाता है। तो अलग-अलग जगह पर एक ही चीज का नाम वेरी कर जाता है, चेंज हो जाता है। इसलिए हम लोग एक स्टैंडर्ड नाम देते हैं, ऐसा नाम जो पूरा दुनिया भर में जाना जाए, उसी को हम बोलते हैं scientific name. All over the world valid हो, all over the world valid हो, उसी को हम बोलते हैं साइंटिफिक नेम। तो ये क्या है? साइंटिफिक नेम है, ठीक है। अब साइंटिफिक नेम लिखने के समय आपको दो चीज पर ध्यान देना होता है। कोई भी आप साइंटिफिक नेम लिखिए तो उसका जो पहला लेटर है वो कैपिटल होना चाहिए, और जो दूसरा लेटर है वर्ड्स का, सॉरी दूसरा जो वर्ड्स है उसका जो फर्स्ट लेटर है वो स्मॉल होना चाहिए। देखिए कैपिटल स्मॉल, ठीक है, अब ये सही है नाम, कैपिटल स्मॉल सही है, कैपिटल कैपिटल गलत हो गया। इसके जगह पर आपको क्या करना होगा, काट कर इसको लिखिए नीचे में ऐसे फ्रॉन्डोसम, अब हुआ जाकर सही। ये मान लीजिए बड़ा है तो गलत हो गया। क्यों? क्योंकि पहला लेटर जो होगा फर्स्ट वर्ड का वो होगा कैपिटल, जो सेकेंड लेटर होगा, सेकेंड वर्ड्स होगा सॉरी, उसका जो पहला लेटर होगा वो होगा स्मॉल, ठीक है। जैसे ये सही है कैपिटल फाइलोक्रेनिया पैराडॉक्सा, चलिए स्मॉल सही है। हाँ, पहला रूल वो हो गया कैपिटल स्मॉल चेक करना। पहला रूल क्या है, कैपिटल स्मॉल वाला, कैपिटल स्मॉल होना चाहिए। और दूसरा जो रूल है वो है सबको अंडरलाइन किया जाता है प्रॉपर। अगर आप साइंटिफिक नेम कॉपी में लिख रहे हैं या बोर्ड पर लिख रहे हैं देन उसको आपको अंडरलाइन करना पड़ेगा, इसको आपको अंडरलाइन करना पड़ेगा। अगर आप अंडरलाइन करना भूल गए मतलब आप गलती नाम लिख रहे हैं, इसको अंडरलाइन कीजिए सबको, तभी जाकर ये सही होगा। अगर अंडरलाइन करना भूल गए मतलब आप गलती कर दिए नाम, ठीक है, हो गया। इसका नाम साइंटिफिक नेम, मैं इसको लिखना मुझे जनरली सिखाना था आपको, इसी कारण से मैं बताया। अगर याद करने का इच्छा हुआ तो कर लीजिएगा, नहीं मन है तो छोड़ दीजिएगा, इसको तीन चार बार बार ऐसे ही पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी आता है वो है mimicry. चलिए, अबे बोर्ड तुम्हें हो क्या गया भाई, साफ क्यों नहीं हो रहे हो, छी छी पूरा बोर्ड गंदा हो गया। चलिए लास्ट प्रॉपर्टी है mimicry. एक स्पेसीज दूसरे के समान दिखने लगे, रिजेंबल करने लगे, एक समान दिखने लगे, resemblance of one species with other, resemblance, resemblance of one species with other. एक स्पेसीज दूसरे के समान दिखने लगे उसको हम बोलते हैं mimicry. पूरा स्पेसीज ही बदल जाएगा, जिससे क्या होता है, एडवांटेज मिल जाता है इसको, जिससे क्या मिलता है, एडवांटेज मिलता है। वो किसी का भी शिकार कर देगा, किसी को भी पकड़ के मार देगा, ठीक है, लेकिन अपने आप को वो बचा लेगा, क्योंकि वो लगेगा कि वो दूसरे स्पेसीज का आदमी, वो वो किसी भी स्पेसीज के साथ में घुस जाएगा, सबको लगेगा कि ये अपने ही जाति का आदमी है, इसको लोग नहीं मारेगा। और ये क्या करेगा, जैसे मान लीजिए दूसरे का खाना है, ठीक है, दूसरे का खाना रखा हुआ है, मान लीजिए खाना है कुत्ता का, ठीक है, कुत्ता को खाने के लिए खाना दिया गया, बीस तीस कुत्ता है, उसमें एक आदमी को भी खाना है, तो आदमी कुत्ता टाइप का बन के चला जाएगा और उसमें से खा लेगा, मान लीजिए, मानना है बस, तो कुत्ता बन के आदमी चला जाएगा, खा लेगा, कुत्ता के समान ही जब पूरा दिखेगा देन उसको कुत्ता नहीं पहचान पाएगा, ठीक है, मान लीजिए कुत्ता उसको नहीं पहचान पाया, देन वो खाना खा लिया और वो आदमी का भी खाना खाएगा, मतलब बहुत खादूस आदमी है समझिए, तो वो कुत्ता का भी खाना खाया, आदमी का भी खाना खाया, देन क्या उसको मिला, एडवांटेज मिला। क्या इसको मिला, एडवांटेज मिला, शिकार भी, शिकार से, ठीक है। ऐसा स्पेसीज जो नकल करता है, mimicry का मतलब होता है नकल करना, कॉपी करना, ठीक है। Species which is imitate, species which is imitate, ऐसा स्पेसीज जो नकल करता है उसको हम बोलते हैं मॉडल, इज कॉल्ड मॉडल, उसको हम बोलते हैं मॉडल। जो नकल करता है उसको हम बोलते हैं मॉडल। जैसे डांस हो रहा होता है फिल्म सब में, गाना सब में, तो पीछे में भी डांस चल रहा होता है मॉडल सबका, ठीक है। Species which is imitate is called model. ये क्या है, इमिटेट मतलब नकल करेगा। ऑफ कोर्स कोई भी गाना चलता है उसमें जो पीछे भी डांस कर रही होती है उसको भी आता है, बट वो नकल कर रही होती है, ऐसा बोला जाता है। जो, जो विलन होता है वो सब ट्रू कैरेक्टर पर काम करता है, ठीक है। Animal which imitate is called mimic. पूरे स्पेसीज को हम क्या बोलते हैं, मॉडल, और जो एनिमल इमिटेट होता है उसको हम बोलते हैं mimic. Animal which imitates, imitates, animal which imitates known as mimic या मिमिक्टिक, जो बोलना है वो बोलिए, मिमिक या मिमिक्टिक, मिमिक्टिक, मिमिक या मिमिक्टिक, ठीक है, बस। चलिए यहीं पर आपका ये चैप्टर होता है समाप्त। आपको क्या करना है, कोई भी ऑब्जेक्टिव बुक उठाना है, उसका कुछ क्वेश्चंस लगा लेना है। अगर आप स्कूल एग्जामिनेशन की तैयारी करते हैं देन स्कूल वाला बुक बनाना है। अगर आप कंपटीशन के लिए पढ़ते हैं देन वो बुक खरीदिए और बनाइए। तो ये भी चैप्टर आपका समाप्त होता है। ये भी थोड़ा बोरिंग टाइप का चैप्टर था, ठीक है। Bye, all the best, nice, have a great day.